इस वीडियो में हम लोग lipoma, जो चर्बी की गांठ की बीमारी होती है, उसमें कैंसर के बारे में बात करेंगे। तो lipoma, जैसा कि आपको पता है कि एक अत्यंत ही सिंपल प्रॉब्लम होती है और इसमें जो फैट सेल्स होते हैं वो जगह जगह एकत्रित हो जाते हैं। जो फैट है, वसा है, वही जगह जगह बॉडी में एकत्रित हो जाता है। तो जो lipoma होता है वो शरीर के किसी भी बॉडी को अफेक्ट कर सकता है, इवन शरीर के अंदर को भी अफेक्ट कर सकता है। आपको जान के आश्चर्य होगा कि ये पेट को असर कर सकता है, हृदय को अफेक्ट कर सकता है, मस्तिष्क में भी lipoma लोगों के हो जाता है। लेकिन साधारणतः जो स्किन पे पाया जाने वाला lipoma होता है वो बड़ा सिंपल होता है और व्यक्ति को किसी तरह की कोई तकलीफ नहीं देता है। कुछ केसेस में जो lipoma होता है वो थोड़ा बहुत दर्द कर सकता है, विशेष करके दबाया जाए तो उस कंडीशन में, या फिर बड़े साइज़ का हो जाए तो आपके काम करने में बाधा पहुंचाने लगता है। जैसे लिखना है तो हाथ पे है, जॉइंट पे है तो जॉइंट मूव करने में दिक्कत हो रही है, लिखने में दिक्कत हो रही है, पीठ पे है तो व्यक्ति को सोने में, करवट बदलने में भी दिक्कत हो रही है, चेहरे पे है तो बड़ा सा मांस निकला हुआ है, देखने में ख़राब लग रहा है। तो ये सब कभी-कभी ये सब कॉस्मेटिक या फिर कुछ काम करने में डिसेबिलिटी पैदा कर देता है, काम करने में बाधा पहुंचा देता है। अदरवाइज साधारणतः lipoma किसी तरह की कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। लेकिन अक्सर हमारे पास पेशेंट इस तरह से आते हैं कि lipoma जो है कहीं हमारे शरीर में कैंसर के रूप में तो नहीं डेवलप हो रहा है। विशेष करके वो मरीज जिनके शरीर में बहुत सारे lipoma हों, जैसे एक कंडीशन होती है lipoma की एक वैरायटी होती है जिसमें व्यक्ति के शरीर में 20, 50, 100 की संख्या में lipoma पैदा हो जाते हैं। तो उस कंडीशन में मरीज अक्सर डरा हुआ आता है कि इतने सारे गांठें बन रही हैं मेरे शरीर में, तो कहीं मेरे शरीर में कैंसर तो नहीं डेवलप हो रहा है। तो इसका सीधा सा उत्तर है कि lipoma में कैंसर डेवलप होने के चांसेस बहुत ही कम हैं। बहुत रेयर सिनेरियो में ही lipoma कैंसर में डेवलप होता है। मतलब अत्यंत ही असामान्य और दुर्लभ घटना है कि lipoma में कैंसर डेवलप हो। तो जो कैंसर कभी कभार डेवलप हुआ है उसका नाम होता है लाइपोसार्कोमा। तो ये अत्यंत ही रेयर है। ऐसे कह सकते हैं कि हजारों या लाखों में से किसी एक पेशेंट में lipoma में कैंसर डेवलप हो सकता है। तो वो कैसे पता चले या फिर क्या करें हम लोग कि जिससे शुरुआती स्टेज में हमें पता चल जाए। जैसे ऐसे तो बता पाना मुश्किल है कि किसको कैंसर डेवलप हो सकता है, तो उसके कुछ साइंस हैं जिसके आधार पर आप अपने बॉडी को अलर्ट रख सकते हैं और मन को भी शांत रख सकते हैं। जैसे कि आपका lipoma है तो lipoma यूजुअली फिसलने वाली चीज़ है। जैसे आप दबाएंगे तो वो फिसल जाएगा, उसे स्लिप साइन बोला जाता है। जैसे आपने इधर से दबाया, मतलब कि वो ईजिली मूवेबल होता है, वो स्किन से चिपका नहीं रहता है, तो वो घूमता है। तो यदि बाई चांस lipoma आपका फिक्स हो गया, जैसे वो घूमना फिरना दबाने पे मूव नहीं कर रहा है, चमड़ी से चिपक गया, या फिर आपका lipoma अचानक से, जैसे पाँच साल दस साल से पड़ा हुआ था ऐसे ही, और अचानक से वो साइज़ में बड़ा होने लगा, काफ़ी बड़ा हो गया, जैसे एक महीने दो महीने में ही पाँच सेंटीमीटर का हो गया, दस सेंटीमीटर का हो गया। इसमें दर्द, तेज दर्द शुरू हो गया, घाव बन गया, जैसे स्किन की चमड़ी घाव बन गई, उसमें से पानी खून का स्राव होने लगा। तो ये सब कंडीशन होते हैं जब lipoma में कैंसर का सस्पिशन बढ़ जाता है। तो ऐसे कंडीशन में हम लोग कुछ टेस्ट करा लेते हैं जिससे कि वो डाउट ख़त्म हो जाता है। जैसे कि एफ एन ए सी नाम की टेस्ट होती है, इसमें एक छोटी सी सुई होती है, उससे थोड़ा सा पीस लेकर के उसको जांच लिया जाता है, या फिर सीधे चमड़ी का टुकड़ा लिया, उसको मशीन से काट लिया चमड़ी को और सीधे माइक्रोस्कोप में देख लिया। तो कभी-कभी छोटी चमड़ी का टुकड़ा लिया जा सकता है या फिर बड़ी चमड़ी का टुकड़ा लिया जा सकता है, और इससे डायग्नोसिस अधिकांश केसेस में क्लियर हो जाती है। लेकिन ये जितने भी साइंस की हमने बात की, तो कई बार ऐसा होता है कि ये सब साइन होता है और फिर भी मरीज को कैंसर नहीं होता, मतलब अचानक साइज बड़ी भी हो गई फिर भी कैंसर नहीं हुआ, मतलब वो अपने आप ही स्पॉन्टेनियसली बड़ी हो गई। तो ये सब साइन हो तब आपको अलर्ट हो जाना है, तुरंत अपने डॉक्टर को मिलना है। अनायास ऐसे ही lipoma को लेकर के मन में किसी तरह का नकारात्मक भाव नहीं रखना है। और दूसरी चीज़ ऐसे भी सोचना है कि lipoma अत्यंत ही सामान्य परेशानी है, मतलब कि ये बहुत ही सामान्य परेशानी है। कुछ रिसर्च में ऐसा भी देखने को मिला है कि एक से पाँच सामान्य लोगों में देखने को मिल सकता है, जब सौ से लेके एक हज़ार लोगों को जांच किया जाए, शरीर चेक किया जाए, पूरा साधारण पॉपुलेशन में सौ से एक हज़ार लोगों को जांच किया जाए तो उसमें से हर एक से पाँच लोगों में lipoma देखने को मिल सकता है। तो इतना सामान्य परेशानी है, तो इस वजह से कहीं से कोई फियर नहीं है, कहीं से कोई डर नहीं है। जो अलार्मिंग साइन की मैंने बात की है, यदि वैसा कुछ हो तब उस कंडीशन में आपको तुरंत अपने स्किन स्पेशलिस्ट से मिल करके उसकी जांच करवा लेनी है और फिर उसका इलाज करवा लेना है। Thank you.